अब दोस्तों न्यू अपडेट आने के बाद फेसबुक पेज को डिलीट करने का तरीका बिल्कुल चेंज हो गया है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपने फेसबुक पेज को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को आपको बिना स्किप के अंत तक ध्यान से देखना है, तो आप ईजी तरीके से अपने फेसबुक पेज को डिलीट कर पाओगे। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपका बिना टाइम वेस्ट की इस वीडियो को शुरू कर लेता हूँ और अब हम बात करते हैं कि आखिर आप अपने फेसबुक पेज को डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो सिंपली दोस्तों फेसबुक पेज को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने फेसबुक ऐप को ओपन कर लिया है। अब दोस्तों हमें अपने पेज को डिलीट करना है तो सबसे पहले आपको अपने पेज को लॉगिन कर लेना है। तो पेज को लॉगिन करने के लिए आपको कोने में ट्रिपल लाइन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली आपको ट्रिपल लाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सर्किल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आप इसी सर्किल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपने फेसबुक पेज को लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस सर्किल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा फेसबुक पेज ओपन हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि आखिर आप अपने फेसबुक पेज को डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो सिंपली फेसबुक पेज को डिलीट करने के लिए आपको ऊपर कोने में ट्रिपल लाइन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको इसी ट्रिपल लाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ट्रिपल लाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको इसी सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो आपकी फेसबुक सेटिंग ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। अब दोस्तों सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपकी फेसबुक सेटिंग ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन शो हो रहे हैं। तो दोस्तों फेसबुक पेज को डिलीट करने के लिए आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन शो हो रहा है एक्सेस एंड कंट्रोल, तो आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों पहले का तरीका बिल्कुल अलग था और अब का तरीका बिल्कुल चेंज हो चुका है, ठीक है। तो यह न्यू अपडेट आने के बाद का तरीका है, तो आपको इसी प्रकार जो मैं आपको स्टेप बता रहा हूँ उन्हीं स्टेप को फॉलो करके अपने फेसबुक पेज को डिलीट करना है। तो यहाँ पर आपको एक्सेस एंड कंट्रोल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। एक्सेस एंड कंट्रोल वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। ऊपर देख सकते हैं डीएक्टिवेशन एंड डिलीटेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। नीचे देख सकते हैं टेम्परेली डीएक्टिवेट और permanently delete your Facebook page. तो दोस्तों हमारा फेसबुक यहीं से डिलीट होगा, तो आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने इस ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के दो ऑप्शन हो जाएंगे। फर्स्ट ऑप्शन देख सकते हैं डीएक्टिवेट पेज, नीचे देख सकते हैं this can be temporary, ठीक है। और सेकंड ऑप्शन देख सकते हैं डिलीट पेज, और नीचे देख सकते हैं deleting your account is permanent. तो दोस्तों हमें अपने फेसबुक पेज को हमेशा के लिए डिलीट करना है, परमानेंटली डिलीट करना है, तो आपको सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, डिलीट पेज वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। डिलीट पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के ऑप्शन हो जाएंगे। अब यहाँ पर आपको एक रीजन सेलेक्ट करना है कि आखिर आप अपने फेसबुक पेज को डिलीट क्यों करना चाहते हैं, आपको एक कारण देना है फेसबुक को, ठीक है।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक रीजन सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो आपको एक रीजन सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने फर्स्ट रीजन को सिलेक्ट कर लिया है, I spend too much time on Facebook, इस रीजन को सिलेक्ट कर लिया है, ठीक है। तो आप जो भी रीजन सेलेक्ट करना चाहते हैं उसी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों रीजन सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के ऑप्शन हो जाएंगे, तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है, ठीक है। और दोस्तों यदि आप अपने फेसबुक पेज को डिलीट करने से पहले आपने जो भी पोस्ट अपलोड किया है उन पोस्ट को फिर से डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, यदि आप डाउनलोड करना चाहो तो कर भी सकते हो, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा और ऊपर देख सकते हैं आपको अपना फेसबुक पेज दिखाई दे रहा है, फेसबुक पेज का नाम दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों आपको अपने फेसबुक पेज को डिलीट करने के लिए आपको अपना फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड डालना है, मतलब आपको अपने फेसबुक आईडी का पासवर्ड डालना है, तभी आप अपने फेसबुक पेज को डिलीट कर पाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपनी फेसबुक आईडी का पासवर्ड डाल दिया है, तो आपको भी अपनी फेसबुक आईडी का पासवर्ड डाल देना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात क्लियर बता देता हूँ, आपका फेसबुक आईडी का और फेसबुक पेज का पासवर्ड सेम ही होता है, ठीक है। तो आपको वही पासवर्ड डाल देना है। सिंपली दोस्तों पासवर्ड डालने के बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा वेट करना है और वेट करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको कंफर्म करने के लिए फिर से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपको फेसबुक पेज को डिलीट करने से पहले आपको इस नोट को ध्यान से देखना है, ध्यान से पढ़ना है और दोस्तों आपको ध्यान से समझना है, ठीक है। ऊपर देख सकते हैं डिलीट this page, उसके जस्ट नीचे देख सकते हैं the following page will be delete and you will switch to R K Meena, you can reactivate with thirty days by login in as R K Meena and going to account setting. इसका मतलब ये है अगर आप अपने फेसबुक पेज को फिर से लॉगिन करना चाहते हैं तो आपको 30 दिन से पहले ही अपने फेसबुक पेज को लॉगिन करना है, तो ऑटोमेटिकली आपका Facebook page delete होने के बाद भी आ जाएगा, ठीक है। अगर दोस्तों आप अपने फेसबुक पेज को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो आपको 30 दिन तक अपने फेसबुक पेज को बिल्कुल भी लॉगिन नहीं करना है, तो आपका फेसबुक पेज हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। अब सिंपली दोस्तों इसको समझने के बाद आपको नीचे डिलीट पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने डिलीट पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। डिलीट पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा फेसबुक पेज हमेशा के लिए डिलीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपको अपने फेसबुक पेज को डिलीट करना आ गया होगा। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको चेक भी करा देता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा फेसबुक पेज हमेशा के लिए डिलीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ जानने को मिला होगा, कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।